नमस्कार विज्यार्थी मित्रों वेट डिजिटोल एजुकेशन माँ आप सवनु हार्दिक स्वागत छे तोरण आठ ट्रक्रण नमबर बे सुक्ष्म जीवु मित्रों ने शत्रू फाइदा कारक पण छे नुक्षान कारक पण छे आजे आज सुक्ष्म जीवों नी मदद थी बनावा मावती वेक्सिन एटले के रसीयों आपने शामाटे लईये शीये त्यानों अभ्यास करियें जुओ अपनने केईच के जारे रोगकारक सुक्ष्म जीव आपना शरीर माँ प्रवेशे त्यारे त्यनी सामेल लड़त आपवा माटे आपड़ू शरीर एंटी बोडी उत्पन्न करे चे तमने ख्याल होई तो अपने मोबाईल, लेप्टॉप, कॉम्पेटर नी अंदर एंटी वाइरस दाखल करता होई एंटी वाइरस लेता होई एशू काम करे चे तो जारे पण मोबाईल के कॉम्पेटर नी अंदर वाइरस घूसेड आश वाइरस आउश त्यारे आ एंटी वाइरस एना थी आपड़ा मोबाईल के कॉम्पेटर नी सिस्टम ने करप्ट एटले के नुक्षान थतु हुं करे एविजरिते जारे पण कोई रोग ना सुक्षम जीवो अपड़ा शरीर मा आवे जैर आपड़ा शरीर मा रहेला स्वेत कणो, एनि सामे, लडवा माटे विरुदमा माँ आपड़ा शरीर उपर असर न ठाई, एना लडवा माटे एंटी बोडी उत्पन करें शरीर एपण याद राखे छे कि आज सुक्षम जीव जारे आपड़ा शरीर मा पुनह प्रवेश है तो तेज एंटी बोडी वड़े तेनी सामें लड़त आपी शकाए आपड़ा शरीर ने एपण याद रही छे कि कोई एक रोग कारक सुक्षम जीव जो आपड़ा शरीर मा आएवो एंटी बोड़ी वड़े आपड़ा शरीर ए रोग ना सुक्षम जीव ने नाश कर दीदा पछी शरीर ने एवू पण याद होई शे याद रही छे कि पविश् शरीर मा आवे तो एज एंटीबोडी वड़े आपणू शरीर ए रोगना सुक्षम जीवोने आपणा शरीर मा प्रवेश्वा देतु न थी जो मृत अथवा निष्क्रिय सुक्षम जीवोने स्वस्थ शरीर मा दाखल करवाम आवे तो शरीरना कोशो त्यानी सामें लड़त आपवा माटे एंटीबोडी उत्पन्न करी ने उमलो करता बैक्टेरिया ने हुँ करे छे नस्ट करी देईज एकले के यहनो नाश करी देईज आ एंटीबोडी आपड़ा शरीर माँ हमेशा माटे बनेला रहे तथा रोग कारक सुक्ष्म जीवती आपड़ो बचाव पन करे छे आपड़े जारे पन कोई एंटीबोडी लईए वैक्सिन लईए त्यारे यहना मृत कोशो आपड़ा शरीर माँ दाखल थाए यहला इसामें लड़वा माटे नो एंटीबोडी उतपन करे छे अन एना बैक्टेरिया नो नाश करी देछ आ एंटीबोडी त्यार पछी कायम माटे आपड़े जीवता ओए त्या हुदी आपड़ा शरीर माँ भमेशा रहे जारे पन भविशमा इरोक कारक सुच मधिव दियार दिमीत्रों कदाच तम्में बजाए पड़ कोविड-19 ना वाइरस ना रोग थी बचवा माटे कोविशिल्ड अत्मा तो कोवेक्सिन नी रसी लाईली दी हशे ए पड़ आज इछे कोरोन ना मृत निश्क्रिय वाइरसों न शरीर माँ वैक्सिन रशी 100 रूपे अखल थाए तो तमारा शरीर माँ अगाव थी एननी सामय लड़बा माटेन आइंटी बोडिस तयार हो एटली रोग तमारा शरीरूपर असर करी शक्तो न थी वड़ी अही तमने कही छे जो के कॉलेरा ट्यूबरकोल लोसिस एटले के टीबी शितला कमडो आवा रोगो एर चीद वारा आपड़े अटकावी शक्किये चीए त्याना वैक्सिन लाई आपड़े रोगो नो नाश करी शक्किये चीए एक समये सवथी बयंकर गणवमा आवतो रोग एटले के शितला शितला अठाणुमा एडवर्ड जनर नामना वेग्ना निके शितला माटे नी रसी शोध करी रसी तैयार करी हाथी के जना कारणे आजे लगभग दुनिया ना कोई पड़ भाग नी अंदर शितला नो रोग जोवा मन तो नथी तमारा बाल पड़ मा तमने पड़ अनेक रोगो सामे रक्षण मेलवर माटे रसी मुकवा मावी है शूँ तमे आ रोगो नी या आखवा मुकवा मावी है रसी दाखल करवा मावी है तमने याज चे तो समने रित्य टीबी खशे खितला चे खशही चे कमड़ो चे धनूर चे ओरी अछबडा चे आ रोगो थी लड़वा माटे अल्वेडी तमने दवाओ अथवा तो वैक्सीन चे डॉक्टर द्वारा तम आपने बद्धाने कदा ख्याल है छे कई छे पोलियो कई छे पोलियो जीरो थी लाई पांच वरस्चु दीना बालकों ने पोलियो नी वैक्सीन आपको मावती ये शे तमने ख्याल है दो बूंद जिंदगी के पर अबर पोलियो नो वाईरस जो शरीर मादाखल थाए तो सा अंधा जे भाग पर छे एना उपर आकरमण करी मैंने निश्क्रिय करेश अले के आपना हाजपक विकलां थी जे काम करी शकता न थी एना थी बचवा माटे आपने पोलियो नी रसी आपवामा आवती होई छे तमे क्यारेक जो तमारा फेमिली कोई डॉक्टर स्वाए एमनी केई छे जो के बधा बालकोंने रोगों सामे सुरक्षा नी आवशक्ताच जरूरी रसी ए तमारी नजदीक नी होस्पिटल मा उपलब धोई छे बालकोंने पोलियो थी बच्वा माटे तमे टेलिवीजन पर तेमा समाचार पत्रमा पोलियो ना रसी करण माटे नू विगना पन तो जो योज दरेक बालकोंने आ रोगों थी बच्वानी सुरक्षा जरूरी इडिवीजे तमारी नजदीक नी क diffic नी पन होस्पिटल होई तो तिया रोगों नी रसी रसी होई छे बालकोंने पोलियो ना रोग थी बच्वा माटे टे लिब कर निउस्पेपर अंदर पोल्यो ना रसी करण ना कारियेकरमा नहीं, जाहे रातों एटले के विजनापनों तम्ये जो या हा खशे वास्तव माथो बालको ने आपवं मावता पोल्योना टीपा एक प्रकार्नी शू चे रसी चे बाड़को ने टीपापवा मा आशने पोल्यो ना एशुल छे एक प्रकारनी रसी छे कि जेना द्वारा बाड़क ना शरीर में बविश्यमा क्यारेई पण जो पोल्यो ना वाईरस आवे तो एना शरीर में अगाव थी लड़वा माटे ना एंटी बोडिस त्यार होई पोल्यो ना वाईरस एना शरीरूपर कोई असर करी शकतो नथी त्यार पची आगल केई छे जो कि एवी जरते एक समये अक्षई अथवातो भयंकर गणव मावतो रोग शितला तेना विरूध तेना वैक्सिनेशन माटे विश्व व्यापी अभ्यान चलावा मावी परेणाम सरूपे विश्वना मुट्टा भागना देशो माथी शितला ने आजे दूर करी शकायो छे शितला ने निकाल करी शकायो छे आज काल सुक्ष्म जीवो माथी रसीन उत्पादन मोट्टा पाये करवा मावे जेना थी मनुष्य तेमाज प्राणियो ने अनेक रोगो थी बचावी शताई प्राणियों माटे, मनुष्य माटे, के वनस्पती माटे, आजे आपडे आ सुक्ष्म जीवों मद थी रसियों बनाविया छी यह, मोटा प्रमाणमा के मनुष्य प्राणी के वनस्पती ने थता रोगो थी आपणे शरीर ने बचावी शक्ये छिए शरीर नो बचाव करी शक्ये छिए त्यार पच्छी छे भुमी नी एटले के जमीन नी फळदरुपता एना माटे बेक्टेरिया क्या उप्योगी छे तोहीं केई छे जो केटलाक बेक्टेरिया इटले के निल हरीत लिल वगेरे वातावरण माय रहेला नाइटरोजननू जमीन माँ पोशक द्रविया श्वरूपय स्थापन करी शक्ये आ प्रकारे जमीन माँ नाइटरोजननू प्रमाण वदेज जहना लिदे जमीननी फळदरुपतामा वधारो थाईज आ सुक्षम जीवो सामान्य रिते जेविक नाइटरोजन स्थापक पण कहवाईब पाक ना उत्पादन माटे नाइटरोजन पोशक्तत्वन यावश्यक्ताच परन्तु वनस्पती जाते अववा माथी नाइटरोजन वायू सोरूपय लई शक्तो नथी नथी तेथी करीने कितलाक बैक्टेरिया अपड़े जमिन मां उमेरता हुई आछी ये वातावरणमां थी वायू सुरूपयो नाइटरोजन लई येने पोशक्ततव मा फेरवेच के वनस्पती मूल द्वाराई पोशक्तत्व सरूपे नाइट्रोजन ग्रहन करी शक्ये जेनाले जमिननी फल दुरुपता वधे छे आने पाक उत्पादन मा पण वधारो थाई छे आवा सुक्ष्म जीवोने सामान्य रीते जहेवी नाइट्रोजन स्थापक तरीके पण उडखवामा आवे छे त्यार पच्छी आपड़ो टॉपिक छे परिया वरणनों शुद्धी करण और एना माटे सुक्ष्म जीवोनी अगत्यता जे आपने अवे पच्छी ने वीडियो लेक्चर माया जोईशू थेंक्यू